तो यहां देखिए दोस्तो यूपी बैसिक एजूकेशन बोर्ड रिक्वार्मेंट 2018 अप्लाइ आउनलाइन फोर 68500 असिस्टेंट टीचर तो यहां पे आप लोग तो वैकंसियों की संख्या देख लिए कि लगभग 70,000 जो है वैकंसी टीचर की है तो उसका क्या क्वालिफिक अप्लिकेशन है और क्या अप्लिकेशन फी है सारा इंफ्रमेशन मैं इस वीडियो के माध्यम से आप लोग तक पहुंचाने की कुछिस करूँगा तो वीडियो को अंत तक देखते रहें सारे इंफ्रमेशन के तिसका लास्ट डीट जो है यहां देखिए है पांच परवरी नहीं तक जो है छो बजे साम तक आप जो है कर सकते हैं और इसका विगिनिंग डेट है छबी जनवरी से छबी जनवरी से ही यह ओनलाइन शुरू है तो और आगे की जनकारी के मैं बता रहा हूँ आप बने रहें एजुकेशन क्वालिफिकेशन के मैं बात करूँ तो आप देख सकते हैं candidate should process process degree from nc d-e to year dl d-ead previous name Pallag or d-ead ka naam tha btc degree with two years btc primary level ct et intermediate equivalent इसका फुल एनलाइसिस का की तो दोस्तों एजूकेशन क्वालिफिकेशन के बारे मैं आप अपना लिंक दे दूंगा इसका फुल एनलाइसिस का की तो दोस्तों एजूकेशन क्वालिफिकेशन के बारे मैं आप देख लिए आप चलते हैं एक्जाम फी क्या क्या है एक्जाम फी कैंडिडेट हैब टूपेः 600 एज फोर जैनरल और ओबीसी के टेगरी जैनरल और ओबीसी के लिए 600 रुपिया लगेगा एसी के लिए और एस्टी के लिए 400 रुपिया लगेगा यह जो है एस्बीए ब्रांच ऑप्सन फोर ट्रैकिंग प्रिंट और चलान फोर डिपोजिट तक्यास एड़ था एनी एस्बीए ब्रांच नो फी पोर पी एच केंडिडेट का फीज में छूट है उससे कोई फी नहीं लगेगा और देख लेते हैं इसकी जानकारी यहां पर देखिए दोस्तों मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया हूँ नोटिफिकेशन के लिए आप जो है डिरेक्ट डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं और देख सकते हैं फूल डिटेल क्या कॉलिफिकेशन है कहां पर केतनी सीट है सारा कुछ टैम टेबल तो यहां पर मैं उतना नहीं बता पाऊंगा क्योंकि अगर यह कि एक मैं बत और वीडियो को लाइक करें दोस्तों इसी तरह का वीडियो मैं अप्लोड करते रहता हूं तो आप अपना फीडिवेक हमें जरूर भेजें यह आपको हमारा वीडियो अच्छा लगता है या नहीं आपके फीडिवेक से ही हमें पता चलेगा तो चैनल को सब्सक्रेब करना आपने तने बादे